नमस्कार, आज के विशेष कार्यक्रम में मैं निशा श्री आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ। दर्शकों, आज हम फिर से आपके सामने उपस्थित हुए हैं एक नए विषय पर चर्चा करने के लिए, जो कि है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। जन हमारे साथ स्टूडियो में हमारे मेहमान मौजूद हैं और मिथिला पेंटिंग, मधुबनी पेंटिंग की कलाकारा हमारे साथ मौजूद हैं पुतुल चौधरी, जो कि दरभंगा की रहने वाली हैं और वहाँ पे ये लड़कियों को मिथिला पेंटिंग सिखाती हैं। इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताएं कि ये कैसे नॉर्मल डिग्री कॉलेज की पढ़ाई से अलग है और ये किस तरह से फ़ायदा पहुंचाती है हमारे। बिहार की बात करें तो बिहार में जो एक कौशल है जो काफ़ी फेमस हो चुका है अब देश में विदेश में, प्रधानमंत्री से लेकर के नेता अभिनेता भी इसकी चर्चा करते हैं, वो हमारे वो है हमारे क्षेत्र की मिथिला पेंटिंग, मधुबनी पेंटिंग के नाम से विश्वविख्यात है। तो ये भी कौशल विकास का एक रास्ता है। इसके लिए हमारे साथ जो मौजूद हैं स्टूडियो में हमारी कलाकार पुतुल चौधरी, वो बताएंगी और आप हमारे दर्शकों को बताइए कि किस तरह से आपने इस, इसमें सबसे पहली बात तो ये कि आपको इसकी प्रेरणा कहाँ से मिली, ये तो आप ज़रूर ही बताएंगी, और साथ ये बताइए कि इसको कौशल विकास के संदर्भ में इतना बड़ा अभियान जो आप लड़कियों को भी सिखा रही हैं, ये शुरू करने का आपको प्रोत्साहन कैसे मिला?
जी नमस्ते सभी दर्शकों को, साथ में आप सभी को। सबसे पहले मिथिला पेंटिंग, ये मिथिला की एक संस्कृति है, है ना।
जी।
जो मिथिला पेंटिंग एक मिथ, अब ऐसे जानिए तो मिथिला पेंटिंग जो है, मिथिला की जितनी भी बेटियां हैं उनमें एक खून में ही ये बसता है।
जी।
तो हाँ, भले हमको पता नहीं है कि मेरे अंदर क्या है, क्या कला है, क्या गुण है, पता नहीं होता है।
जी।
उसी को दर्शाने के लिए, सामने लाने के लिए हम लोग ने अपना इस संस्था से हर बच्चों को जैसे देख रहे हैं कि नई नई बच्चियां सब भी इसमें इंटरेस्ट सीख रही हैं, इंटरेस्ट भी है।
सीख रही हैं।
सबसे पहले इंटरेस्ट होना चाहिए, फिर इंटरेस्ट के साथ सीख भी रही हैं। उसके बाद हम लोग का ये है कि जितनी भी महिला बेरोज़गार घर में बैठी हुई है, एक हाउस वाइफ बन के, तो हम लोग ये नहीं चाहते कि आप हाउस वाइफ ही बन के घर में बैठी रहें, आप बाहर निकलिए, फिर सीखे इसको।
जी।
और ये ये सीखने का चीज़ नहीं है, एक आप में ये गुण है ही, ऐसा नहीं कि नहीं है, बस इसको समझने की बात है, आगे बढ़ने की बात है।
जी।
कदम बढ़ाइए, एक कदम आप बढ़ाएंगे तो फैमिली हंड्रेड परसेंट साथ देगी।
जी।
वैसे ही मेरे साथ भी हुआ। जब हम हम लोग छोटी छोटी थे गाँव में तो दादी लोग अरिपन बनाती थी, कोबर बनाती थी, हर अनुष्ठान जो होता है, पर्व त्योहार ये सब में, पूजा सब में अरिपन देती थी, तो वो लोग बोलती थी।
जी। अर्पण मतलब अल्पना को कहते हैं, रंगोली।
जी जी, अल्पना को ही अरिपन बोलते हैं।
जी। जी।
तो दादी लोग बोलती थी कि इसको बनाओ, सीखो, ससुराल जाओगी तो बदनामी होगा, ये सब एक गाँव का जो माहौल होता है।
जी। जी, जो जो एक माहौल होता है कि महिला लड़कियों को सिखलाए।
हाँ, तो हम लोग उस समय में उतना ध्यान नहीं देते थे, है ना।
बिल्कुल। जी।
तो हम लोग हाँ, नहीं तब उतना समझ भी नहीं था, तब उतना समझ भी नहीं था।
इसको रोज़गार के तरीके से नहीं देखते थे। जी।
जब फिर उसके बाद हम लोग पढ़ाई में लग गए, फिर शादी हुई, फिर यहाँ ससुराल आए, तो एक बाबू भी मेरे साथ में था छोटा सा।
जी।
जब वो स्कूल गया तो जो फ्री टाइम जो फ्री टाइम हमको मिलता था।
जी। उसमें आप पेंटिंग करती थी। मतलब आपने शुरुआत में इसको शौकिया शुरू किया, लेकिन मैं ये जानना चाहती हूँ और हमारे दर्शक ये जानना चाहेंगे आपसे कि इसको आपने इतने बड़े स्तर पे लाने का डिसीज़न कब लिया कि ये आपके लिए आ, आज एक आपके ही लिए ही नहीं, आपके जो क्षेत्र की लड़कियां हैं उनके लिए एक रोज़गार का अवसर लेकर आता है।
जी।
इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
मैं वही बता रही हूँ, जैसे हम शुरुआत किए ये चीज़, तो थोड़ा बहुत हमने दादी को देखी थी, घर से देखी थी, उसको नज़र में था, कभी बनाई नहीं, नज़र में था।
जी। जी। जो आपने घर से देख के सीखा।
तो एक समय ऐसा आया घर में, ससुराल में, जो टाइम पास करने के लिए भी समय बहुत कम पड़ जाता है, मन अच्छा नहीं लगता था कि घर में बैठे हैं, इतना टाइम है फालतू में जा रहा है।
जी।
तो हम कुछ बनाना ऐसे ही शुरू किए, उसी को नज़र में ध्यान में रखते हुए जो दादी बनाती थी।
शुरू किए। जी।
तो थोड़ी दिन बनाई, एक हम स्वयंवर कंप्लीट किए, सीता और राम भगवान का स्वयंवर कंप्लीट किए।
जी।
तो इन्होंने मेरे घर के सदस्यों ने देखे उनको, तो बोली ये सब आता है तुमको? हम नहीं आता तो नहीं था, पर बैठे जो टाइम मिलता था उसमें हम ये कंप्लीट किए।
जी।
तो उन्होंने हमको बहुत प्रेरणा दी, हाँ हाँ प्रेरित किए, जो इसको आप बनाइए।
घर वालों ने आपको प्रो प्रेरित किया। जी। जी।
तो उतना समय हमको नहीं मिलता था कि इसको हम बना के मार्केट में निकालें। तो फिर भी देखे कि धीरे धीरे जब हम बना करके ये स्टॉल होता गया घर में, तो वहीं से सेल भी होने लगा कुछ कुछ।
जी। अच्छा।
तो हमको बहुत खुशी आती थी, जो हम बना रहे हैं उसको हम लोग पसंद कर रहे हैं इसको।
जी। लोग पसंद कर रहे हैं।
तो हम इसमें इंटरेस्ट मेरा इससे बढ़ता गया।
बढ़ता गया। जी।
तो फिर हम अपना एक नाम से बोर्ड लगवाए, फिर लो, लोगों को जानकारी देने के लिए।
जी। हम्म हम्म।
फिर इसी के साथ साथ हम काफ़ी समय मिलने लगा, जब हम इसमें टाइम देने लगे, हर काम करके इसमें टाइम देने लगे।
जी। जी।
तो सोचे कि नहीं, इसमें कुछ और करना चाहिए हम लोगों को, तो आपस में हाँ शामिल किए।
और भी लड़कियों को आपने शामिल की और इस तरह से आप एक INSTITUTION है और बाकायदा वो INSTITUTION में आप उन लोगों को ट्रेनिंग दे रही हैं।
जी जी। जी। जी।